रे मैया तोरे द्वारे, यशोदा तोरे द्वारे, बाला जोगिया आयो,
बाला जोगी आयो री मैया तोरे द्वारे, यशोदा तोरे द्वारे, बाला जोगी आयो, बाला जोगी आयो।
अंग भभूति गले रुंड माला,
अंग भभूति गले रुंड माला,
शेष नाग लपटायो भोले,
शेषनाग लपटायो,
बांको तिलक भाल पे चंद्रमा,
बाको तिलक भाल पे चंद्रमा,
घर घर अलख जगायो मैया,
घर घर अलख जगायो। मैया तोरे द्वारे, यशोदा तोरे द्वारे, बाला जोगी आयो, बाला जोगी आयो। मैया तोरे द्वारे, यशोदा तोरे द्वारे, बाला जोगी आयो, बाला जोगी आयो।
लेकर भिक्षा चली नंद रानी,
लेकर भिक्षा चली नंद रानी,
कंचन थाल सजायो मैया,
कंचन थाल सजायो,
लो भिक्षा जोगी जाओ आसन पर,
लो भिक्षा योगी जाओ आसन पर,
मेरो बालक है डरायो मैया,
मेरो बालक है डरायो। री मैया तोरे द्वारे, यशोदा तोरे द्वारे, बाला जोगी आयो, बाला जोगी आयो।
बाबा बोले कि मैया ये क्या लाई हो, द्रव्य नहीं चाहिए, वस्तु संग्रह नहीं करते हम, तो क्या चाहिए बाबा? कुटिया बनवा दूं? नहीं मैया, हमारा निकेतन है, बहता पानी अच्छा होता है। जिस पानी में रवानी होती है ना, वो पानी कभी गंदा नहीं होता। साधु और योगी जब एक जगह टिक जाते हैं तो आसक्ति की गंदगी चित्त में पैदा हो जाती है। इसलिए बहता पानी रमता योगी अच्छा होता है। और हम एक जगह नहीं रहते मैया, तो फिर क्या चाहिए आपको? पादुका, बागंबर? नहीं मैया, ज्यादा संग्रह करके क्या करेंगे? तो फिर आपको क्या चाहिए बाबा? तो बाबा ने बताया कि क्या चाहिए। ना चाहिए तेरी दौलत दुनिया,
ना चाहिए तेरी दौलत दुनिया,
ना ये कंचन माया मैया,
ना ये कंचन माया,
अपने बालक का दर्शन करा दे,
अपने बालक का दर्शन करा दे।
मैं दर्शन को आया मैया।
मैं दर्शन को आया।
अरे क्या कह रहे हो बाबा, मैं नन्ना बालक बाहर ले आऊं? शक्ल देखी है अपनी? गले में सांप लपेटे हैं, मुझे डर लगता है, कहीं बिच्छू लटक रहे हैं, कहीं कातर दौड़ रही है, मेरा बालक डर जाएगा। मैया तुम्हें नहीं पता, तेरे बालक का स्मरण करके भय को भी भय हो जाता है। वो सांपों से डरेगा? वो तो शेष पर सोता है, शेष शैया पर, क्षीर सागर में। बाबा तेरा माथा खराब हो गया, मेरे छोटे से बालक के लिए कैसी कैसी बातें कर रहे हो। मालूम नहीं है आपको बाबा, अगर योगी का हठ हठ होता है तो स्त्री का हठ भी स्त्री हठ होता है। और मैं तो गांव की ग्वारन हूं, ग्वालन, बाहर नहीं लाऊंगी अपना बच्चा। बाबा बोले मैया मैं भी चिमटा गाड़ के यहीं बैठूंगा, कब तक बाहर नहीं निकालोगी? मैया बोली दरवाजा पीछे से खोलूंगी। बाबा बोले पीछे आके डेरा डालूंगा, दर्शन कराओ ना मैया। फिर अंतर में ही श्याम सुंदर से बोले बाबा बोले कि प्रभु उधर पीताम्बर ओढ़े पालने में आनंद से लेटे हो और इधर दर्शन करने की ऐसी चटपटी लगी है कि प्राणों पे बनी है और मैया बीच में बाधा डाल रही है, अब आप ही कुछ करो श्याम सुंदर। भगवान ने रोना प्रारंभ किया। मैया थाल फेंक के दौड़ी, मेरे लाल को क्या हुआ, भूख लगी है नीलमणि। उठा के छाती पे लगाया, नन्हे नन्हे हाथों से मैया को धकेल रहे हैं श्याम सुंदर। अरे मेरे लाला को क्या हुआ, लगता है किसी ने नजर लगा दी। गोपियों ने कहा मैया तुम्हें उस योगी को नाराज नहीं करना था, लगता है उसी ने कुछ जादू मंत्र कर दिया। अरे जाओ उस योगी को बुला के लाओ, पूछो उसे झाड़ा लगाना आता है क्या। और जैसे ही श्याम सुंदर के रुदन की आवाज बाहर आई, आंखें मूंद ली। भगवान शंकर ने कहा चलो स्वर तो कान में आए। गोपियां बोली बाबा करते क्या हो, नजर वजर उतारनी आती है? भोले बाबा उठ के खड़े हो गए, बोले नजर उतारना ही तो मेरा असली धंधा है, ऐसी नजर उतारूंगा यशोदा के लाल की कि उसकी नजर उतर जाएगी और मेरे मन पर जो दर्शन का भूत चढ़ा है वो भी उतर जाएगा। मैया श्याम सुंदर को बाहर लेकर आई, रुदन करते नीलमणि। जैसे ही श्याम सुंदर का शंकर भगवान ने, शंकर भगवान का श्याम सुंदर ने दर्शन किया तो लीला पलट गई। कन्हैया का रोना बंद हो गया और भोले बाबा का रोना प्रारंभ हो गया। उन्मत्त होकर श्रृंगीनाद कर रहे हैं और गोद में लिए श्याम सुंदर यशोदा मैया की बाबा परिक्रमा कर रहे हैं। पंच बेर परिक्रमा करके
पंच बेर परिक्रमा करके
श्रृंगीनाद बजायो भोले।
श्रृंगनाद बजायो।
हाथ ऊपर करके ताली बजाते हुए भोले भोले भंडारी की
जय हो।
पंच बेर परिक्रमा करके
पंच बेर परिक्रमा करके
श्रृंगीनाद बजायो भोले।
श्रृंगनाद बजायो।
सूर श्याम बलिहारी कन्हैया,
सूर श्याम बलिहारी कन्हैया।
युग युग जिए तेरो जायो मैया,
युग युग जिए तेरो जायो।
रे मैया
तोरे द्वारे यशोदा तोरे द्वारे बाला जोगिया आयो, बाला जोगिया आयो। मैया तोरे द्वारे यशोदा तोरे द्वारे बाला जोगिया आयो, बाला जोगिया आयो।
रे मैया
तोरे द्वारे यशोदा तोरे द्वारे बाला जोगिया आयो, बाला जोगिया आयो।
जोगी आयो
रे मैया तोरे।
तोरे द्वारे यशोदा तोरे द्वारे बाला जोगिया
तेरी मैया माला जोगी आयो।
आयो, बाला जोगिया आयो, बाला जोगिया।
सब्सक्राइब करें Sadhvi Ritambhara ji के YouTube channel को और हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें।